आई गाईज वेलकम आल्यू इन माई न्यू ब्लॉग और आज का जो ब्लोग है वह आई-ई-टी केंपस का है मैं इस लोकीशन पे कुछ दिन ठहरा हुआ हूँ तो मेरा आज का ये ब्लॉग है और ये जो केंपस है वह नौर्थ केंपस है यहां पर जो है ये सबी हुश्टल ह जो आप देख रहे हैं और यह यहां जो काफी कुछ है काफी कुछ है गार्डन कि बहुत चीजी की हुई year और यहा पर देख सकते हैं कि कैसा व्यू है आससका ये जो व undermबागगो दो केंपस की दाएरे में में 3 सारा डेंपस और यहां पर देख़िए आप कितने ज्डिया की हुई है और यहां पर यह लाइवरेरी भी है यह होस्टल है यहां पर आप देख सकते हैं कितनी अच्छे से यहां पर पेडों के गार्डिन की हुई है और यह पहाडों के बीचों बीच कैमपस है दोनों ही कैमपस नौर्ट और साउथ पहाडों के बीच में है और यहां जो हैं कि यहां पर कितने के बड़ी बड़ी यह हो है यह सब्धियों लगाए है शुटे-चोटे पौध लगाए हुए जो के काफ देखने में काफी सब्たक्राइं, मैं वहां तो यहा था होका सिर्पा सफुत्रा रका गया यहां जा आप सामने देख रेंगे यहां वह से मैस का नाम है पाइन मैस, और इससे उप्र भी सहें है यहां पर कॉर मैस हैं 5-6 मैस हैं इन सभी की नाम रखे हुए हैं जैसे आउक मैस पाइन मैस लेवल इसके निच्छे वो भी है उसके उधर बाला भी है चार पांच रास्ते हैं है और फेले आदमें नहीं जानता है आपको कितना टाइम हुआ यहां पर बहुत ही कम टाइम हो इसका मतलू है अपको तो फिर बहुत जानका रिए खाश्चा अच्छा टो रहता हुआ इसे अच्छा काना लेरे जाना है कि यह क्या है यह ग्रीन हास तो नहीं कि यह चंपरूव गह रहा है कोई यह है कि यह लिखा वह मैस का वे टू गो ओक मैस कि यह सामने है अपनी कि यह इधर वाली आश्ट में आश्ट में यहां यहां पर अब बहुत कम इधर से आता हूं तो खाना लेने दर से ही चला जाता हूं अब इसे यह पिछ्छा है कि इंपिंप शिंदी बड़ी सुनते रहे यहां कि अच्छा लगता है इसलिए तुम्हें आप पढ़ रहे हो आप क्या करते हो अभी पढ़ते हो कि मैसमें हो मैं बिल्कुल नहीं पढ़ा हूं अच्छा तो परले यह गते थे आप परले यह काम कर रहा था जी काम कर दा था था थैंक्स फर वाचिंग व्लोग बाबाए गाईज प्रका थैंक्स पतल इसलिए